तो फ्रेंड्स इस वीडियो हम देखने वाले हैं ssc gd का जो आज एग्जाम था, Third Shift थी, उसका exam analysis के वाले हैं। उससे पहले एक चीज़ और आप लोगों को बता दूं कि जितने भी हम क्वेश्चंस कर रहे हैं उन क्वेश्चंस के टॉपिक मैं कराने वाला हूं आप लोगों के लिए। का टॉपिक का मतलब इन द सेंस है जो क्वेश्चंस आ रहे हैं उनके टॉपिक क्या होने वाले हैं। टॉपिक यानी कि आज पानीपत का युद्ध आया था, ओके, यानी कि कितने युद्ध हुए हैं अभी तक, वो मैं आपको कल सुबह मॉर्निंग में वीडियो आ जाएगी कि कितने कितने कौन कौन से जो है हिस्ट्री में युद्ध हुए हैं, ओके, यानी इंडियन में जो इंडियन हिस्ट्री के युद्ध होते हैं उनको करेंगे, ओके। और प्लस आपको यहाँ पर जो साइंस के क्वेश्चन हैं वो थोड़े से टफ आ रहे हैं, आज देखा गया है, ओके। और अगर हम बात करें हमारी जो, अ, हिस्ट्री है उसमें से कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली से जो है आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं, ओके। तो यहाँ पर क्वेश्चन मैं कराने वाला हूँ आपको जो है पूरे तीनों शिफ्ट में से जो जो टॉपिक मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको कल सुबह मिल जाएंगे, ओके। सुबह, अ, दस बजे से पहले आपको मिल जाएंगे, तो उसको जरूर देख लेंगे, ओके। इस वीडियो को देख रहे हैं और प्लस आप एक आप लोगों के लिए एक चीज़ बता दूं कि मैथ के क्वेश्चन भी मैं लेके आने वाला हूं, जो मैथ के क्वेश्चन अभी तक हुए हैं। अगर हम बात करें जो जो सही सही क्वेश्चन मिले, ऐसा नहीं होता कि मैथ क्वेश्चन सही मिल जाए, gk के, gs के और रीजनिंग क्वेश्चन सही मिल जाते हैं, लेकिन मैथ की वैल्यूज़ दिक्कत आती है, तो वो जो क्वेश्चन होंगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, कल वो मिल जाएंगे। लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आपको pdf चाहिए, आपको किसी भी चीज़ की pdf चाहिए या किसी भी चीज़ का जो है डाउनलोड करना है कुछ भी, तो आप यहाँ पर जाकर जा सकते हैं, ओके। ये डाउनलोड कर लेंगे। कल मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें आपको पूरे जितने भी स्टेट हैं उनके सीएम, यूटी हैं, उसके जो है आपके Governor, ओके, और प्लस उनके National Park जो हैं वो सारे कराए थे, ओके। ध्यान रखें सारे National Park कराए थे एक ही वीडियो में, तो जाकर टेलीग्राम पर उसकी pdf डाउनलोड कर लेंगे, बाकी आप वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, क्या क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रारूप समिति में मुस्लिम सदस्य कौन थे। तो पहले तो पता होना चाहिए प्रारूप समिति के सदस्य कौन थे या प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे। तो बहुत सिंपल है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। इनके अगर सदस्य की बात करें तो ये ए कृष्णा स्वामी अय्यर होंगे, एन गोपाल स्वामी होंगे, कन्हैया लाल होंगे, ओके, कन्हैया लाल मणिका लाल मुंशी, ये पूरा नाम है, N Madhav Rao, okay, T D okay, Krishna Krishnamachari और मोहम्मद ओके सदाउल्ला, ये सदस्य होंगे। याद रखेंगे यहाँ पर इंपॉर्टेंट यही है कि पूछा गया है मुस्लिम सदस्य कौन है, मोहम्मद सदाउल्ला। यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है एग्जाम में, कमेंट कर देंगे। और मुझे एक क्वेश्चन बताएंगे कि भारत का संविधान बनकर कितनी तारीख को, ओके, कौन से डेट को और कौन से सन में जो है बनकर जो है तैयार हुआ था, ओके, कमेंट करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, अंतरास्रावित ग्रंथि बतानी है जो कि सबसे बड़ी है। तो ये एक ऐसी ग्रंथि है जो कि आपकी अपर यानी कि सर से लेकर गर्दन के बीच में होती है, याद रखेंगे। तो एक ग्रंथि होती है आपकी कहाँ पर, गले में, ये होती है कौन सी, थायराइड ग्रंथि। इस थायराइड ग्रंथि में याद रखें 35% जो है आपके आयोडीन बन, आयोडीन से बनी होती है। ये थायराइड ग्रंथि होती है वो 35% किससे बनी होती है भैया, आपके किससे बनी होती है, ये आपका जो है मतलब आयोडीन से बनी होती है। ओके, और प्लस इसको क्या बोलते हैं, बटरफ्लाई ग्रंथि बोलते हैं। अगर पूछ लिया मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी, ग्रंथि पूछा जाए, स्रावित ग्रंथि नहीं पूछा जाए, सिर्फ ग्रंथि पूछा जाए तो सभी को पता है यकृत is the correct answer. Okay, सबसे बड़ा पार्ट हमारा क्या है हमारे शरीर का, तो स्किन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, स्किन बोलेंगे। ओके, बिल्कुल simple question, very very easy question पूछा गया। ओके, मैं कई बार करा चुका हूँ वैसे तो। अगर आपसे देखिए क्वेश्चन पूछा गया एलपीजी में जो एलपीजी गैस होती है, एलपीजी एक्चुअल में जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस है उसका कोई गंध नहीं होती, उसकी कोई स्मेल नहीं होती है। लेकिन क्वेश्चन ये था कि इसकी गंध जो है इसका कारण क्या होता है, तो एलपीजी की कोई गंध नहीं होती, यदि लीक होने पर के लीक होती है तो पता नहीं चलता है। इससे बचने के लिए एक तीव्र गंध जो है पदार्थ डाला जाता है जिसे methyl mercaptan, methyl mercaptan okay मिलाया जाता है। याद है methyl mercaptan is the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन पूछा गया था पानीपत का युद्ध। अब ये पता नहीं पानीपत का कौन सा युद्ध ये पूछा है, और एक्चुअल में मैंने आपको दो से तीन दिन पहले ही ये क्वेश्चन कराए हैं। प्लीज़ मैंने वो क्वेश्चन कराए हैं, टेस्ट सीरीज़ कराई है, प्लीज़ उसको जाकर ज्वाइन करें, बहुत सारे क्वेश्चन वहाँ से मिल जाएंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट है, टेलीग्राम पर pdf भी डली है तो जाकर देख लेंगे। पहली लड़ाई हुई थी 21 अप्रैल 1526 में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य में। ओके, किसके मध्य में, बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य में। ओके, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ। उसके बाद अगर हम बात करें दूसरी लड़ाई जो हुई थी 5 नवंबर 1557 में बैरक खां, ओके, यानी कि बैरक खां को क्या बोलते हैं, बैरक खां के जो सेनापति थे इसका नाम था कि अकबर के आ, जो है सेनापति जिनका नाम था बैरक खां, बैरम खां सॉरी, ओके ओके, और हेमू, हेमू मतलब हेमचंद्र के बीच में ये लड़ाई हुई थी। ओके, अगर हम बात करें तृतीय लड़ाई की बात करें तो ये हुई थी 14 जनवरी 1761 में मराठा और आदम शाह अब्दाली के बीच में, यह यहाँ पर समाप्त हो जाता है। याद रखेंगे ओके, छब्बीस छप्पन इकसठ, छब्बीस छप्पन इकसठ, तो याद रखेंगे, यहाँ से आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा। ओके, क्वेश्चन पूछा है लैक्रिमल ग्रंथि कहाँ पर होती है। तो पहले आपने आपसे सुना होगा कि आंख में आंसू जो हैं किस ग्रंथि से आते हैं, तो आप बोलेंगे लैक्रिमल ग्रंथि, बहुत जोर से बोलते हैं आप लोग लैक्रिमल ग्रंथि। लेकिन वहीं पर क्वेश्चन उल्टा पूछ लिया है कि लैक्रिमल ग्रंथि कहाँ पर होती है, तो आप बोलेंगे आंख में होती है। कहाँ पर होती है, आंख में होती है, आइस में होती है, याद रखेंगे। तो ये जो है दृष्टि के आवश्यक एवं पारदर्शी ऊतक बनाए ओके बनाए रखने के लिए आवश्यक होती है। जालीय आंसू स्रावित कहलाती है, याद रखेंगे, इसे कहते हैं जालीय आंसू ओके स्रावित करता है, क्या रखेंगे। अगला क्वेश्चन पूछा था very very important very very simple कि मनुष्य में कितने गुणसूत्र होते हैं, क्रोमोसोम होते हैं। बहुत सिंपल, टोटल होते हैं 46, 23 23 के दो जोड़े होते हैं। ओके, जोड़े पूछे तो, तो 23 23 के दो जोड़े होते हैं और टोटल होते हैं 46। ओके, चलें आगे अगला क्वेश्चन, डीएनए की संरचना में कौन सा प्रोटीन सहायक होता है? पहले तो आप मुझे बताइए डीएनए का फुल फॉर्म क्या है। अगर जिसको नहीं पता है प्लीज़ डीएनए का फुल फॉर्म याद कर लेंगे, डीएनए का फुल फॉर्म और आरएनए का फुल फॉर्म, ओके, ये याद कर लेंगे। तो इसका जो प्रोटीन होता है, जो हेल्प करता है इसे प्रोटीन बनाने के लिए, वो हिस्टोन प्रोटीन जो है इसका प्रोटीन बनाने में काम में आता है। ओके, लिंगराज मंदिर पूछा गया कहाँ है, बहुत सिंपल, भुवनेश्वर उड़ीसा में, कई बार करा चुका हूँ। ओके, चपला का पर्यायवाची पूछा है तो चपला का पर्यायवाची बिजली, तड़ित, विद्युत, चंचला। ओके, यहाँ पर इंद्रवर्ज, करका, क्षणप्रभा, ओके, गजा, दमिनी, ब्रज, संपा, सारे जो हैं इसके पावर, इलेक्ट्रिसिटी, ये सारे के सारे क्या है, चपला के पर्यायवाची होते हैं। एशिया की सबसे लंबी नदी, पहले तो मुझे बताइए एशिया की सबसे लंबी नदी, ठीक है, विश्व की सबसे लंबी नदी कमेंट करेंगे मुझे क्या होगी। विश्व की सबसे लंबी नदी या तो अमेजन है, अमेजन होगी या नील होगी, मुझे बताएंगे कौन सी होगी। दो ऑप्शन दे रहा हूँ, अमेजन या नील। विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है, ऑप्शन में से मुझे कमेंट करके बताएंगे। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि एशिया की सबसे लंबी नदी जो है कहाँ पर बहती है भैया, चाइना में, जो तिरसठ सौ किलोमीटर से भी थोड़ी सी अधिक है। ओके, यांगसो, ओके, यांग, यांगते बोलते हैं या यांगशो बोलेगा। ओके, तो यहाँ पर अगर आपसे पूछ लिया दूसरी कौन सी है, एनजी से, ओके, एनजी से अंगारा सेलेंगे, ओके, ये पाँच हज़ार पाँच सौ उन, उन, ओके, उनचालीस किलोमीटर की है। अगर आपसे पूछा जाता है कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो आप बोलेंगे नील नदी सबसे लंबी है, जो अफ्रीका में बहती है छः हज़ार छः सौ पचास किलोमीटर के एरिया में। ओके, और सबसे ज़्यादा जो है देशों से निकलने वाली नदी कौन सी है, तो अमेजन नदी बोलेंगे। ओके, चले, ओके, इतने ही क्वेश्चन मुझे यहाँ पर मिल पाए थे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर देंगे। और मैं आपको टोटल क्वेश्चन लेके आऊँगा ऑल शिफ्ट के, क्या लेके आऊँगा, ऑल शिफ्ट के। तो आपको telegram group है, वहाँ पर जाकर telegram group पर जाकर आप जो है मुझे सेंड कर देंगे क्वेश्चन, आज के कौन कौन से क्वेश्चन आए थे आपके पास। ओके, तो क्वेश्चन सेंड करेंगे तो वहाँ पर एनालिसिस जल्दी से जल्दी हो पाएगा, प्लस pdf हो पाएगा। और टेलीग्राम पर मैं आपको क्विज़ करा दूंगा, क्या करा दूंगा, क्विज करा दूंगा कि भाई आज ये वाले क्वेश्चन आए थे तो इनका प्रैक्टिस कर लीजिए, तो क्विज भी मैं वहाँ पर करा दूंगा। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you for watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।